हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल पर तो आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले जादी आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको अच्छा लगता है और अपने सभी फ्र इनर्च निकालेंगी तो सबसे से बाथ करने परने मूद YouTube अगोन है वह क्या होता है किसी भी पार्टिकल का मुंधं थ — कैसे निकाल देते हैं अप पहले बात कर लिए तयाह पिर। हो जैसे के पास कोई पार्टी गष्यां मेंखर उसको हम चेंज करना चाहिए उसको अगर हम कि उस्टी नहीं होना चाहिए व उस ता में रहने की उस अबस्ता में के लिए जो फोर्स लगता है उस फोर्स को हम क्या बोलते हैं चड़तो याने की इनर्सिया या तो क्या हो जाएगा परिवर्टन में बदलाव में जो रुकाउट आती है किसी भी परिवर्टन करते हैं उसके परिवर्टन में जो रुकाउट पैदा होता है उसके बदलाव में जो रुकाउट होती है, उसको हम क्या बोलते है inertia बोलते हैं, ठीक है ना अब बात करे लेते हैं, कि moment of inertia क्या हो जाएगा, किसी पर्टिकल का moment of inertia क्या हो जाएगा जैसे आपके पास कोई body है ले लिया है, उस body के अंदर हमारे पास एक particle लिया, हमने क्या P उसका particle हो गया P अब इस body के अंदर हमारे पास एक line ड्रोग की हमने A से B line ड्रोग कर लिए अब हम क्या करेंगे जो particle P है उस particle P से A P line पर हम perpendicular ड्रोग करेंगे एक perpendicular ड्रोग किया हमने क्या लिए A B line P जो particle है उस P particle की जो length है A B line से वो हमने मान ली कितनी X मान लो R मान लो जैसे आपकी विच्छा हो तो हमने क्या माना जो AB line है आपकी AB line से P के distance कितनी हो गई X मान ली और जो particle P है उसका mass है हमारे पास M है तो जो particle P है आपके पास उस particle P का moment of inertia क्या हो जाएगा यानि कि उस particle P का M I क्या हो जाएगा moment of inertia क्या हो जाएगा द्रव्यमान या मास द्रव्यमान गुणा लंबवत दूरी तो क्या हो जाएगा मास इंटू जो perpendicular distance है उसका square क्या हो जाएगा आपके पास moment of inertia तो द्रव्यमान हमारे पास particle P का कितना है M और उसकी जो प्रपंडिकुलर लेंद्थ हो कितनी है एकस स्केर तो हमारे पास इस particle का moment of inertia कितना आ गया M x स्केर क्या आर लेना चाहूं तो आर ले तो आम आरो स्केर हो जाएगा हमने इसकी distance स्केर हो जाएगा आर मान होगे तो आर उसके तो क्या हो जाएगा moment of inertia किसी पार्टिकल का उसका द्रव्यमान इंटू उसकी को भी लाइन के प्रपेंडिकुलर क्या हो जाएगा इसकी distance का स्केर हो जाएगा moment of inertia अब हम बात करते हैं प्रोडेक्ट ओफ इनर्शिया की तो प्रोडेक्ट प्रोडेक्ट ओफ इनर्शिया प्रोडेक्ट ओफ इनर्शिया या फिर जड़त गुण जड़त गुणन क्या हो जाएगा जैसे हमने x-axis या y-axis ठीक है उस पर इक पार्टिकल यह आमने पी उस पार्टिकल P के कोरडिनवट है हमारे पास क्या x & y और उसी पार्टिकल का मास कितना है हमारे पास ठीक है अब हम क्या देखेंगे इस पार्टिकल पी की इसके लंबवत डिस्टन्स कितनी है और इसके लंबवत इसकी डिस्टन्स कितनी है तो इसके लंबवत इसकी डिस्टन्स हो जाएगी एक्स और इसके लंबवत इसकी डिस्टन्स हो जाएगी वाई यह हो गई एक्स अंड कि लबवत दूरी जो प्रोडेक्ट और इनर्शा है वह दो एक्सिस के बीच मी निकलता है एक में नहीं निकलेगा ठेगा नहीं है तो जो गुडन करेंगे हम वह क्यों हो जाएगा उस प्रॉड उस पार्टिकल का मास इंटू क्या हो जाएगी उस पर्टिकल की एक्साइस के दूरी एंड Y-axis के लंबत दूरी का प्रोड़क्त या उनका गुडा करना तो वह हो जाएगा आपका प्रोड़क्त ओफ इनर्शिया आइसे ही है मॉमंट ओफ इनर्शिया और प्रोड़क्ट ओफ इनर्शिया हो गया, अब हम देखते हैं अगर जैसे अभी देखो हमने इसका तो एक पार्टिकल का निकाला अगर हमें खूब सारे पार्टिकल का अगर निकालना होता क्या का मास हो जाएगा M4 इसका मास M1 इसका मास हो गया आपके पास M2 इधर मास हो जाएगा M3 ऐसे अगर हम इनकी डिस्टन्स ले तो यह तो X1, X2, X3 and X4 तो इसमें से पार्टिकल है यसे कि तो इसकी डिस्टन्स एक्स तो यह एक्स इसके रो जाएगा ऐसे आई थरी का निकाले तो जाएगा M3, X3 ऐसे आई एन तक निकल सकते हैं यह तो जाएगा MN और XN की पावर तो इसको हम लिख सकते हैं टोटल पोडी का मोमेंट ओफ इनर्शिया क्या है आपके पास I1 प्लस I2 प्लस I3 से लेकर इन तक इन सब को जोड़ दोगे तो यह हो जाएगा M1, X1 की पावर 2, M2, X2 की 2 से लेकर MN, XN की पावर 2 तो यह हो जाएगा लिमिट आई की है, 1 से N, इसको हम लिख सकते है, M1, XI की पावर 2, यह हो जाएगा एक से अधिक प्रोड़क्ट के लिए हम निकाल सकते है, moment of inertia, अगर आपके पास एक से जादा क्या हो पार्टिकल हो तो उनका moment of inertia ऐसे निकल जाएगा, अब हम देखते है, आप पहला आपके पास एक छड़ है, जिसका मास आपके पास M है और उसकी लंबाई दे दी, कितनी 2 तो वो क्या कह रहा है कि वो जो छड़ है, उस चड़ के मद्दे बिंदू से हम कोई लंबत लाइन ड्रो करेंगे, उसके मद्दे क्या निकालना आपका moment of inertia, तो गहरा आपके पास एक AB छड़ है, अब इस AB छड़ की length आपके पास है, 2A, ठीक है, अब हो कह रहा है कि इसका म मद्दबिंदू है, उस मद्दे बिंदू से हमें क्या निकालना उसका moment of inertia, तो हमने मान लिया, यह हमारी L line है, ठीक है, हमने क्या AB लाइन पर हमने मद्दे बिंदू से एक परपंडिकुले ड्रो किया, O L, अब उस O L के सापक, हमें क्या निकालना है, या इसके परित, हमें या इसके अबाओ हमें क्या निकालना है moment of inertia तो हम क्या करते हैं आप पूरी छड़ निकालने की compare में हम क्या करते एक particle ले लेते है क्लपांस ले लेते हैं चोटा सा कोई तो हमने कलपांस ले लिया पी एंड क्यू अगर इस लपांस जो पीकउ अल पांस लिया हमने इस पीक्उ of inertia निकाल दें तो हम मान लेते हैं कि O से P की distance हमने मानी X है जब O से P की distance X है और Q से P O की Q से distance कितनी हो जाएगी X प्लस डेल X ठीक है ओसे O P O Q की distance आगे X प्लस डेल X O से P की distance आगे X तो P Q की distance कितनी आ जाएगी डेल S तो P Q distance है जो एकल पांस है उसकी volume यह वो कितना area कवर कर रहा है तो इसकी आगी P Q कितना आ गया डेल X अब हमें निकालना है क्या जो P Q particle है इस P Q particle का moment of inertia तो जो P Q particle है उसका moment of inertia निकालने के लिए हमें पहले चाहिए moment of mass इसका पहले मास निकालेंगे मास निकालके फिर हम निकालेंगे इसका moment of inertia तो मास का फोर्मुला जड़ता हो कि मास गनाता हो के अंदर मास का है 2A तो हमने क्या क्या density निकाल ली M upon 2A किसकी P Q पूरी छड़के according हमने इसकी density निकाल ली यानिकी पूरी छड़का मास कितना था आपके पास M और इसकी लेंद कितनी थी 2A अब हम निकालेंगे जो P Q particle है P Q पांस का हम क्या निकालेंगे P Q पांस का क्या हो जाएगा P Q का धरवमान हो जाएगा रो इंटू यह जो कितना ए्यरे यह घृक्स हो जाएगा रो की वैलियू आपको पता है कितनी रो टूम ये निकाल यह हमने लिद्टिक योबित पू पार्टिकल है उस उप्य फूपार्टिकल का ओलिएंगे पी-कू पार्टिकल का क्या किया मॉमेंट ओफ इनर्सिया तो द üz्टरों मांस एंटू पर्परिंडिकूल्र इंटिकूलर दिस्टेंस परप्रिंडिकूलर डिस्टेंस प्राश्किर अब देखो मास जिस्ट अभी आपने निकाला है M upon 2A डेलेक्स तो यहाद एगा आपके पान M upon 2A डेलेक्स और आप जानते हो कि इसके परपेंडिकुलर O L के परपेंडिकुलर क्या अगर P Q L 5 का लिख लेना है या कि P Q L 5 परपेंडिकुलर किसके लिए हम O L जो है उसके परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी है एक्स है तो यहाँ पर आ जाएगी आपकी एक्सिस के अब हमारे पास यह क्या गया M I पूरी छड़ आपके पास जो पार्टिकल P Q लिया उसका आपके पास मॉमेंट ओफ इनर्सिया अब इस पार्टिकल के मॉमेंट ओफ इनर्सिया को अगर हम इंटिगेट कर देते हैं लिमिट से जब लिमिट से इसको इंटिग्रेट करोगे तो आपके पास पूरी छड़का क्या जाएगा और आप देखो इसको इंटेग्रेट करने ही कैसे आपकी पर्स पूरी छड़ी की लेंद कितनी है तो यह आप जो लमवत दूरी ले रहे हैं जो लमवत है जो ओल पर पर पंडिकुलर बनाई हमने वह किस सेंटर में बोल रहा है कि सेंटर से वनाना तो देखो सेंटर से इदर कितनी रहे गई और इस सेट भी डिस्टेंस कितनी रहे गई ए जब एक सेक्सिस में लेते हैं तो इधर की वैल्यू पोजिटीव होती है और इधर की डेगिटी तो इसके लिमिट कहां से कहां चलेगी आप जम निकालोगे एबी जो आपकी छड़ है या रोड है एबी O L के परित M I O L के परित moment of inertia तो इसके परित moment of inertia क्या हो जाएगा इसका integration अभी मैंने बताया limit आज चलेगी A से A M upon 2 A x square dx तो M A क्या अपका constant है तो M to A भार आ जाएगा यह इसका integration करेंगे तो X cube 3 यह हो जाएगा minus A से A अगर आप minus A की limit को अठाना चाहो तो आप कर सकते हो तो अगर इससे हम 2 का into कर दे तो limit हो जाएगी 0 से A तो आप चाहो तो वैसे कर सकते हो यह सीधा यह हो जाएगा M upon 2 A अगर इंटू कर दे हम 2 से तो आपके limit कहां से कहां हो जाएगी X cube 3 0 से A अब इसके value रख दो यह हो जाएगा किसी भी छड़ के अंदर आप सेंटर से क्या निकालोगी उसका moment of inertia सेंट सेंटर के लंबत को लाइन ड्रोकरी है उसके लंबत हम क्या निकालता है moment of inertia तो यह जाएगा जालो थैंक यू अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक से रन केमेंट कर देना अग झालः का लंबत है निक कर दो प्लीज से बालो थैंगा कर दोका दो आपको यह पंगा खर आपको एुर मझेंगा।